तो भैया अगर तुम्हारे पास पर्सनल पोर्टफोलियो नहीं है, पर्सनल पोर्टफोलियो अपना नहीं है, तो फटाफट डिस्कस करते हैं कि आप कैसे बना सकते हैं अपना पर्सनल पोर्टफोलियो का पेज। और क्विकली आपको लेके चलता हूं कि आप तीन चार चीज़ें कर सकते हो। Simple H T M L C S S में बना सकते हो, H T M L C S S JavaScript में बना सकते हो, टेम्पलेट्स दे सकते हो, नेक्स्ट ईयर्स का पोर्टफोलियो बना सकते हो, मंथ्स टैग हो, सब कुछ कर सकते हो आप। अंदर चलते हैं वीडियो को देखते हैं वन बाय वन क्या क्या चीज़ें आप फॉलो कर सकते हैं। चलो जी, सबसे पहले चलते हैं simple H T M L C S S. तो देखो simple H T M L C S S तो आप चैट जीपीटी से भी बनवा सकते हो। आप सिंपल उसे बोलोगे कि पोर्टफोलियो का वेबसाइट बना के दे दो तो वो आपको बना के दे देगा। अगर आप यहाँ पे लिखते हो simple H T M L C S S portfolio templates तो भी आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, जिसमें अगर आप जाओगे तो आपको फ्री भी मिल जाएंगे, मॉबराइज डब्ल्यू थ्री स्कूल से आपको मिल जाएंगे, जिसमें आप एक सिंपल सा portfolio page बना सकते हो, ऐसा कुछ है ना, नॉर्मल सा कि कांटेक्ट करें करें वो करें, और आप इससे सीख भी सकते हो। फिर एक इसके बाद ऑप्शन आता है कि आप बूटस्ट्रैप यूज़ कर सकते हो, Bootstrap H T M L C S S personal portfolio page, और आप उसको देख सकते हो। यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस हैं इस चीज़ की, है ना, फ्री कोड कैंप का भी है, और यहाँ पे आपको बहुत सारी टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगी जो आप यूज़ कर सकते हो, है ना। तो ये देखो, जैसे बहुत सारी पोर्टफोलियो वेबसाइट्स हैं, plus one plus one plus one, ये सारी चीज़ें आप ले सकते हो। बूटस्ट्रैप की पोर्टफोलियो वेबसाइट है, है ना, लॉरा जी की हैं, कुछ और लग रहा था मेरे को पहले बट है लॉरा ही। आ, ये देखो, ये है डेमो सिंपल सा normal single page, single page website बना सकते हो आप, ऐसी बहुत सिंपल है, ये खुद भी बना सकते हो। तो टेम्पलेट का मतलब ये नहीं होता कि आपको वो ही बनाना है या वो ही चुरानी है, आप इससे इंस्पिरेशन लो, ये खुद बैठ के बनाओ। कैसे बनाओगे, वन एंड टू या फिर ये बैकग्राउंड, ये this is बैकग्राउंड, ये बैकग्राउंड ले लिया, या फिर ये इमेज अगर है तो वन एंड टू कॉलम्स बनाए, कॉलम बना के आपने क्या करा, अ, यहाँ पे एमिली पैशनेट ये वो, ये एक इसमें इसमें डाला, कॉलम में डाला, सॉरी, ये रो बना दिया आपने, ये कॉलम बनाया, इसमें एमिली डाला, ये डाला, अपना नाम नाम डाला, ये डाला, और ये सारी चीज़ें आपने जो भी अब ये पेजेस वगैरह बना रहे हो ये बना सकते हो आप, है ना। तो होम कुछ ऐसा बना दिया, एंड then इसमें एनिमेशन वगैरह आपने डाल दी, तो ये देखो कितना अच्छा है, है ना। तो ये आप कर सकते हो, ये बना सकते हो, ऐसे ऐसे टेम्पलेट भी ले सकते हो इनकी। आ, बाकी ये कि बूटस्ट्रैप वगैरह यूज़ करके फ्री कोड कैंप का ये है, ये नीचे डाल दूंगा अगर आपको चाहिए, बट बहुत आसान चीज़ें हैं यार। ये पर्सनल पोर्टफोलियो का पेज आप H T M L C S S सीखने के बाद आराम से खुद बना सकते हो। तो H T M L C S S use कर लो, बूटस्ट्रैप यूज़ कर लो, है ना। Tailwind बता देता हूँ, Tailwind भी मैंने यहाँ गिवन है। Tailwind अगर आपको यूज़ करना है तो फ्लोवाइट यूज़ कर सकते हो Tailwind से। तो Tailwind CSS की कंपोनेंट लाइब्रेरी है, यहाँ पे सिंपली इसको इंस्टॉल करना है, एंड then इसके पास इनके पास बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, तो ये बनाते जाओ। पहले बैनर बना लो, हेडर बना लो, कुछ बना लो, ये बैनर ऐसे बना सकते हो, स्टिकी बैनर बना लो अपने पेज पे, है ना, कि कुछ नए लॉन्च करा आपने। आप बटन्स बनाओ, कार्ड बनाओ, कार्ड अच्छे अच्छे बनाओ, कार्ड बना सकते हो अच्छे अच्छे। देखो कार्ड पे चलते हैं, कार्ड अच्छे अच्छे बना सकते हो कि प्रोफाइल के किसी चीज़ के, है ना, तो मल्टीपल ये तीन चार बार कॉपी पेस्ट करोगे तो आपको ऐसे कार्ड दिख जाएंगे बहुत सारे। नीचे जाओगे तो रीड मोर वाले बना सकते हो। तो ये छः सात है, कॉपी कर लो, कॉपी पेस्ट करो यहाँ से, है ना, कॉपी पेस्ट करके गिटहब से ले लो, ये कोड यहाँ पे गिवन है, ये कॉपी पेस्ट करो और अपना आगे बढ़ो। ये भी कर सकते हो। खुद बनाना है तो खुद बनाओ। खुद कैसे बनाओगे, सिंपली एक कॉलम रखोगे वन टू थ्री फोर, इसकी टेक्स्ट डालोगे, टेक्स्ट डालोगे, लिंक डालोगे, अंडरलाइन ये वो सारा कुछ हवर वगैरह पे, ठीक है। तो ये बना लो। तो प्रैक्टिस भी करो, टेम्पलेट्स भी लो, दोनों चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो। कुछ लोग गलती ये करते हैं कि टेम्पलेट इस पे पर्सनल पोर्टफोलियो पे ना अपना पूरा छः महीने लगा देते हैं। वो भाई छः महीने नहीं है, छः महीने इन चीज़ों पे नहीं लगा सकते आप, है ना। तो ये एक सिंगल प्रोजेक्ट इसको बना के चलो, है ना, वन टू थ्री करके आपने ये बनाया, टेम्पलेट्स वगैरह उठाई, मन कर रहा है आपका खुद प्रैक्टिस करनी तो खुद प्रैक्टिस कर ली दो चार पाँच पेजेस की, और आपकी एक्सपर्टीज इसमें बन जाएगी। ऐसा एक पेज बना के देख लो, ये सिंपल से ही, इसमें कुछ ज़्यादा है ही नहीं, ऐसी पेजेस बनाने बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होते हैं ना, तो आप बना सकते हैं। अब मैं आपको वो चैट जीपीटी वगैरह का ये देख सकते हो, ये देखो, ये अब आ गए वेब डिज़ाइन के फ्री टेम्पलेट्स, और भी बहुत सारे, तो ये भी मैं आपको दे रहा हूँ। पर्सनल पोर्टफोलियो कोई नहीं पूछ रहा आजकल, आप दुनिया भर के कोई भी टेम्पलेट उठा सकते हो। हाँ, प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस कर लो, बाकी आप डाउनलोड वगैरह कर लेना, ठीक है। H T M L C S S ये एक दो मैंने एग्जाम्पल ले रखे हैं, एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं, ठीक है, किसका क्या है। तो ये तो भैया बंद पड़ा है, बट ऐसा कुछ दिख रहा है तो आप ऐसे इसको एक्सप्लोर कर सकते हो। हर्ष कुमार पांडे का भी है, हर्ष कुमार पांडे का देख लो, हर्ष कुमार, हर्ष का बढ़िया बना हुआ है। ये पर्सनल पोर्टफोलियो है, ठीक है। U I U X full stack blockchain freelance, ये इसके प्रोजेक्ट्स हैं, ये इसके ब्लॉग्स हैं कि Ethereum के नोट्स वगैरह बना रहा है, ये पंद्रह जनवरी पिछले साल लिखी थी, ठीक है, स्टेकिंग फेकिंग ये वो। तो ब्लॉग्स हो गए, प्रोजेक्ट्स हो गए, अबाउट हो गए, होम हो गए, है ना। और ये छोटा सा इसने यहाँ राइट बॉटम राइट में भी डाल रखा है, तो ये भी आप ऐसा भी बना सकते हो। और एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं तो ये देखो, भार्गव कोरीटाला का, ये अच्छा है, है ना, सिंपल सा है भाई का। Left and right simple row बनाई, one two three, information system वगैरह पढ़ रहे हैं, LinkedIn चारों लिंक डाली, बैकग्राउंड स्किल प्रोजेक्ट्स वगैरह डाले, स्किल्स प्रोजेक्ट्स बहुत ही अच्छे, बहुत ही आसान, कुछ भी नहीं है। ये लोडिंग बार बना रखे हैं, ये भी अच्छा है, ऐसा बना लो आप, ऐसा बना सकते हो, तो बहुत आसान है। तो इसको खुद ट्राई करो, हर चीज़ का ट्यूटोरियल मत देखो। अभी क्या है ना कि H T M L C S S JavaScript का ट्यूटोरियल देखने बैठ जाओगे हर एक दो सेकंड में कि भाई इसको कैसे बनाना है, हर चीज़ के ट्यूटोरियल देखते रहोगे तो भाई कैसे फंस फंस जाओगे ट्यूटोरियल हेल में। तो ये चीज़ें खुद ट्राई करो, एच टी एम एल सीख लिए, सी एस एस सीख लिए, अब इस चीज़ को खुद ट्राई करो। ये नहीं है कि हर चीज़ का आपको एक एक लाइन का कोड दिखाएगा कोई, वो सारी चीज़ें गलत हैं, है ना। थीम फॉरेस्ट पे भी जा सकते हो, थीम फॉरेस्ट पे भी वेबसाइट टेम्पलेट्स मिल जाती हैं, तो थीम फॉरेस्ट पे जाओगे ना अगर आप, ये देखो वर्डप्रेस से लेके सारी मिलती हैं इनके ऊपर, सारी थीम मिल जाती है, e commerce site templates, C M S मिल रही है, ब्लॉगिंग की मिल रही है, <coughs> मार्केटिंग की मिल रही है, तो ये बना सकते हो आप, यहाँ से यूज़ कर सकते हो। मार्केटिंग वगैरह की टेम्पलेट्स मिलती है थीम फॉरेस्ट पे, ये कर सकते हो, है ना। तो चौदह डॉलर, दस डॉलर, पाँच डॉलर की ये आप परचेज कर सकते हो, आपका लेने का मन करे। बाकी ये कि यूनिकॉर्न प्लेटफॉर्म वगैरह यूज़ कर सकते हो। नो कोड टूल्स की अगर मैं बात करता हूँ, नो कोड टूल्स अवेलेबल हैं बहुत सारे मार्केट में। यूनिकॉर्न प्लेटफॉर्म है, फ्रेमर डॉट कॉम है, फ्रेमर से आप टेम्पलेट्स उठा सकते हो। ये मेनली उन लोगों के लिए जिनको ऐसे ही मतलब अपनी अच्छी एक वेबसाइट बनानी है, डिज़ाइन ओरिएंटेड, है ना, कुछ ऐसा फटाफट सेटअप करना है कि जो भी है, तो ये चीज़ें आप डेफिनेटली कर सकते हो और फ्रेमर वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है जी। अब आते हैं नेक्स्ट जेएस पे। तो नेक्स्ट जेएस अगर आप सीख रहे हो तो नेक्स्ट जेएस के पोर्टफोलियो की कुछ ना कुछ टेम्पलेट्स मिल जाएंगे आपको। तो जैसे ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें क्या है कि इसमें कुछ कुछ लोडिंग अनलोडिंग हो रही है, ब्लॉग गेस्ट बुक ये वो, तो ब्लॉग लोड हो रहे हैं कहीं ना कहीं से, है ना। गेस्ट बुक में कुछ कुछ हो रहा है, साइन इन कर सकते हो आप, साइन इन करके लिख सकते हो। India love this site tutorial request आ रही है किसी की, है ना, तो साइन इन करके ये वो, तो बट इसका कोड वगैरह भी होता है ना, तो इसका कोड भी आप देख सकते हो यहाँ पे, ओपन सोर्स ही है। और ओपन सोर्स है तो आप इसके अंदर डेफिनेटली जाके चेक भी कर सकते हो कि ऐप में देखो कितना कुछ हो रहा है। ऐप में डीबी है, ब्लॉग डॉट टी एस है, ये डिफाइन हो रखा है, पार्स हो रहा है, ठीक है, एम डी एक्स फाइल आ रही है, गेट एम डी एक्स फाइल कैसे आ रही है, तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो इन्होंने अपडेट करी हुई हैं। और I am guessing यहाँ पे ए पी आई में भी कुछ ना कुछ हो रहा होगा। ब्लॉग में देखो आप page dot T S x में ब्लॉग लोड हो रहा है और ऑल ब्लॉग्स आपके स्लग से आ रहे हैं या गेट ब्लॉग पोस्ट से आ रहे हैं। गेट ब्लॉग पोस्ट आपके डीबी में ब्लॉग का फंक्शन है। तो इस तरीके से आप ओपन सोर्स की दुनिया में भी जा सकते हो, सिर्फ पर्सनल portfolio बेस से कि ब्लॉग है, एक दो चीज़ें और हैं यहाँ पे, और ज़्यादा कुछ नहीं है, ज़्यादा कुछ तो बिल्कुल नहीं है, बट हाँ आप ये डेफिनेटली चेक कर सकते हो किस तरीके से डिफाइंड है चीज़ें। तो हाँ, इसमें थोड़ा सा टाइम लगाओगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा कि ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान ही है। वर्क वाले में इसने उन्होंने कुछ वर्क का करा हुआ है ना, फेच वगैरह, नॉर्मल फेच रिक्वेस्ट मारी हुई है किसी चीज़ की, एंड uh, बाकी सारे आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। This is a very good place. और बेसिकली तो एम डी एक्स फाइल में स्टोर कर रखा है काफ़ी कुछ मामला है यहाँ पे कि beginners guide, back end career, ये वो मेनली ब्लॉग्स हैं सारे इनके, तो ब्लॉग्स को इसी तरीके से लोड कर रहे हैं। अगर आप जाके देखोगे ना तो ये एक चीज़ है जो आप एक्सप्लोर कर सकते हो। सेकंड है ये फ्रीलांसर का कुछ इन्होंने बना रखा है open source portfolio made with Tailwind CSS, तो ये बहुत अच्छा है। लेफ्ट में देखो कुछ कुछ है, मॉन्स्टैक, ये वो एनिमेशंस हैं, ये लोडिंग अनलोडिंग एक्सपर्टीज़ की हो रही है कहीं से, ये आपका टेस्टिमोनियल्स हैं, क्लाइंट रिव्यूज़ हैं, है ना। तो बहुत ही अच्छी एक वेबसाइट बना रखी है इन्होंने, ऐसा नहीं है। और आप इसको इंस्पेक्ट करोगे तो आप और देख पाओगे कि ये रिस्पॉन्सिव है कि नहीं, बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है और बेटर हो सकती है design wise, but yes you can definitely check this out. इस गाइड को मैं नीचे लिंक कर रहा हूँ पर्सनल पोर्टफोलियो की। पर्सनल पोर्टफोलियो का पेज बनाएं, टैग करें मेरे को, LinkedIn पे पोस्ट करें और Twitter.